दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। बात करेंगे 23 मई तक सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के जारी हुई एक प्रेस विज्ञप्ति के बारे में, जो कि पूरी तरीके से फेक है। अफसोस की बात यह है कि कई बड़े-बड़े चैनलों के माध्यम से इसे सही मान करके आपको जानकारी भी दे दिया गया है। तो इसके संबंध में हम सही तरीके से चीज़ों को समझने वाले हैं। इसके अलावा KGBV की ओर से लिस्ट जारी की गई है सिलेक्टेड और रिजेक्टेड आवेदन फॉर्म को लेकर के, जिसको लेकर के भी बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए इस प्रकार से ये प्रेस विज्ञप्ति मेरे पास भी फॉरवर्ड हुई थी। तो यहाँ से आपको ये देखने को मिलेगा, कहा जा रहा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर विज्ञापन संख्या इक्यावन परीक्षा तिथि को लेकर के एवं हायर एजुकेशन में सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के माननीय न्यायालय में 16 मई 2023 को डेट लगी थी। ये बात बिल्कुल सही है, जिसकी याचिका संख्या यहाँ पर 12 और 56 बताई जा रही है। सरकार ने सदस्यों की नियुक्ति के लिए माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट से 23 तारीख तक का समय मांगा है, ये भी बात सही है। अब 23 तारीख को सुनवाई होगी और जैसे ही आप थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक नाम भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए क्यों मैं इसे गलत बता रहा हूँ, फर्जी क्यों बोल रहा हूँ, हालांकि जानकारी पर हम यहाँ पर अभी गौर करेंगे। लेकिन जैसे ही हम यहाँ पर अगर देखते हैं याचिका संख्या तो 1256 यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो कि पूरी तरीके से फर्जी है। इस याचिका संख्या से कोई केस रजिस्टर्ड है ही नहीं हायर का, ये मैं आपको साफ साफ बता दे रहा हूं। मैंने यहां पर जो है स्पेशल अपील डिफेक्टिव और यहां पर सेकेंड अपील हर एक कैटेगरी से यहां पर वेरीफाई किया, लेकिन कोई भी जो है इस नंबर से केस रजिस्टर्ड नहीं है, न ही 2022 में न ही 23 में। हालांकि जो यहाँ पर याचिका है ये याचिका 2023 की है, लेकिन मैंने 22 से भी यहाँ पर वेरीफाई किया, लेकिन 22 में भी ऐसी कोई जो है याचिका संख्या से कोई भी याचिका रजिस्टर्ड नहीं हुई थी। तो ये पूरी तरीके से फर्जी है। और इसके बाद हम बात करेंगे KGBV की। देखिए पिछले दिनों जिन बीएसए कार्यालय से KGBV के नोटिफिकेशन जारी किए गए थे उन्हीं में से एक यहाँ पर सिद्धार्थनगर एनआईसी भी था। तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया है कि किनका आवेदन स्वीकार हुआ है और किनका यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है, उसी को लेकर के चौदह पेज की पूरी सूची इन्होंने जारी कर दी है। और इनका यह भी कहना है कि जिनका आवेदन स्वीकार हुआ है जल्द से जल्द हम यहाँ पर सिलेक्टेड कैंडिडेट की भी सूची निकाल देंगे और अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे। तो ये इन्होंने काफ़ी अच्छा कार्य किया है। वहीं बहुत सारे ज़िले ऐसे भी होते हैं जो ऑफिशियल वेबसाइट पर कभी भी अपडेट ही नहीं करते हैं, न ही विज्ञापन को लेकर के, फॉर्म को लेकर के या फिर सूची वगैरह को लेकर के। तो उसके अपेक्षा इन्होंने ये अच्छा प्रयास किया है। हाँ, वो बात अलग है कि ये जो इन्होंने पीडीएफ डाल रखी है ये बहुत ही घटिया तरीके से इन्होंने अपलोड किया हुआ है, बिल्कुल भी इसका विजुअल सही नहीं है, देखने लायक नहीं है। तो किसी तरीके आप इसे मैनेज कर लीजिएगा। और वैसे भी मैं आपको ये PDF WhatsApp group, टेलीग्राम group हर जगह पर यहाँ पर प्रोवाइड करवा दूंगा। देखिए एक अगर मैं यहाँ पर एग्जाम्पल बताऊं तो जैसे कि जो है विज्ञान विषय की अगर हम बात करें तो इनके पास बावन जो है आवेदन आए थे, जिसमें जो है सात आठ यहाँ पर लगभग वैकेंसीज थी, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है कि कितनी थी।
और इसमें देखिए यहाँ पर बड़ी बात यह है कि बावन में से 30 से 32 आवेदन यहाँ पर रिजेक्ट हुए हैं, यानी कि 60 से 70 परसेंट आवेदन पहले ही यहाँ पर रिजेक्ट हो गए हैं। ऐसे में बचते हैं तो मात्र 20-22 आवेदन। अब यहीं से देखिए जो है कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा डाउन हो जाता है। अब आप जो है ये मानकर चलिए कि लगभग यहाँ पर सिलेक्शन के चांस जो हैं ये 50 परसेंट के आसपास हो चुके हैं। तो जिनका यहाँ पर आवेदन अच्छे से जो है स्वीकार हुआ हो वो इसको लेकर के लगातार जानकारी देखते रहें। हालांकि जो है मैं भी इसको लेकर के अपडेट करता रहूंगा, जल्दी जानकारी छूटेगी नहीं। वहीं अगर हम बात करें कि आखिरकार रिजेक्शन का रीजन क्या था, तो देखिए वैसे तो यहाँ पर तमाम प्रकार के अलग अलग रीजन थे, लेकिन बड़ी तादाद में डीएलएड या बीटीसी वालों का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। हालांकि इसको लेकर के मैंने आपसे बोला था कि जिनका बीएड नहीं है वो आवेदन ना करें, लेकिन तमाम चैनल वाले जो है डीएलएड या बीटीसी को भी मान्य ठहरा रहे थे, तो ऐसे यहाँ पर अभ्यर्थियों का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर जो है विज्ञान से ये भर्ती थी तो यहाँ पर मांग रखा था जेडबीसी, लेकिन पीसीएम से ही आवेदन कर दिया, तो पीसीएम वालों का भी यहाँ पर फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है अंडर एज भी एक यहाँ पर रीजन था कि जिनका यहाँ पर एज नहीं था उन्होंने भी आवेदन कर रखा था। और यहाँ पर बीटीसी अंडर एज, इस प्रकार के तमाम सारे आपको ये यहाँ पर कारण देखने को मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक।